रवाईयों नमस्कार मैं जय प्रकास सिंग आपके देशी केती चुकार चैनल पे आप सभी का हार्दिक श्वागत यों अभिननन करता हूं किसान भाइयों आपने बहुत सारी वीडियो देख लिए हैं हमारी ग्लोव मैजिक एडवांस, यह माई इस्परे, घुवत्र, और जो है ओलीफ की, लेकिन आज आपको जो हम दिखाने जा रहे हैं, हमारे पास बहुत सारी वीडियोस आई हैं हमारे किसानों की, हमारे मित्रों कि जिन्होंने भेजा है कि सर देखिएगा इसका रिजल्ट और दिखाईए पूरी दुनिया को जो की एक ऐसी सोच एक ऐसी टेक्निक लेके आया हमारा ग्रो में जिखेडवांस इंडिया ग्रो कह सकते हैं इंडिया ग्रो हमारे जो जिसके जैजने प्रोडक्त हैं बहुत तग आई है उन्होंने मेरे को वीडियो भेजी है वीडियो बहुत सारी आई है लेकिन कुछ चुनिंदा वीडियो आपको जो भेज रहा हूं जिनकी आवास और फोटो क्लिया रिजल्ट सबका एक से एक बढ़के एक से दमदार रिजल्ट तो देर नकरते हूं आपको ले चलता देख आप हां तुलसी माला में इन्होंने इंडियागरो का भू अस्तर ग्रो में जी करें मैं स्प्र को इस्तिमाल किया था और आज इतना संदर रिजल्ट है इंडिया अगो का काविशकार चमतकार हम चे ये चमतकार जो हुआ है हम किसान की ही जुबानी सुनना चाहेंगे की कैसा फिलिंग कर रहा है क्या चमतकार हुआ है तो चलिए चलते हैं हमारे किसान भाई के पास तो कि सर जय जोहार जय जिनेंद्र मुकेश कुमार जयन वोड़ाउं जाई चत्तिस गड़ जरवाएं से और मैं पहली बार इंडिया ग्रो का भू अस्त्र एक एकड़ में डाल के देखा हूं खाने के नाम से धान में तुलसी माला धान है उसमें खुजबुदार धान है एक बार इसको यूज़ करके आरगेनिक के हिसाब से डाला हूं और डाल के देखा तो आज जिन्दगी में पहली बार मैं साथ आर साल से खेती किसानी कर रहा हूं मगर इस ट्रैप का उप्योग और बंफर पैदावार मैं कभी जिन्दगी नहीं देखा था आज पहली बार देखा तो कम से कम एक ध्यार में हैं युद्धा करके देखुंगा और इतना बड़ा ब्लुंत देडवीटा बाली है . देल बीता उस हिसाब से इतना इसका पैदावार बंफड पैदावार है और जोड़दार है खुश्बुवाला धान है दिल खुश हो गया जी मज़ेदार हो गया एक नमबर लगा मेरे को और महनत का फल मेरे को समझ में आए कि यह महनत का फल है आज के बाद मैं तो भू अस्त जैविक खाट जो हमें डाले है उसका रजल्ट देखिए मेरे हाइट से भी बहुत ही पड़ाए रिजल्स आया है बहुत बड़ी हाइट आये बालिया देखिए इसके कि इतने लंबी-लंबी बड़ी बड़ी आई है जिसमें मैं इतने डूप गई हो कि हम निकलने में मुश जानकरी देना चाहिए मैं कैसे रिजल्ट आया कुछ बता ये दो सब्सक्राइब बोलिए मैं उमा चंद्रवन सी ग्राम रहनुटला से जीला राजनान गां 36 गर्से मैं इधान में भू अस्रा और ग्रो मैजिक का इस्तमाल किया हूं पहले ऐसा नहीं था हमारे फसल हमारे जासर जी ने बताए कि ऐसा टालो ऐसे करके फिर हम लोग डाले भू अस्रा गो मैजिक उसे रिजल्ट बहुत अच्छा है पहले ऐसा नहीं था और मैं इहीं बताना चाहती हूं कि हमारे किसान धाईयों से कि भू अस्रा गो मैजिक का इस्तमाल करें सिर्काव करें तो चलिए दोस्तों यह हमारा रामपुर गाउं का है राजनान गाउंजीला में रामपुर गाउं है तेंदुनाला के पास चिछोला के पास हमने यहाँ पे भू अस्तरों ग्रो मैजिक पहली बार इस खेत में डलवाया था कई सालों से फसल कर रहे हैं धान की खेती कर रहें लेकिन ऐसा पहली बार आया है कि आज करीब सारह 5 फूट पहुने 6 फूट का हाइट है प्रोड़क का इसका बाली देखिए एक बीता से जादे इसका बाली है और इसकी कंसा भी बहुत जबरदस्थ है बहुत अच्छा रिज होगा लेकिन आज हमारा प्रोड़क रिजल्ट बता रहा है कि हम शिर्फ और गेनिंग से इतना बेहतरीन रिजल्ट ले सकते हैं तो बहुत बढ़िया रिजल्ट आया है मैं तमाम किसान से यही बोल निवेदन करूंगा कि आप लोग भी अपने खेत में इंडिया एग्रो ब्रांड का प्रोड़क्ट इस्तेमाल करें और अपने जमीन को भी बचाएं अपने पादन को भी बहुत अच्छा से अच्छा करें सो थैंक यू जय ही दोस्तों नमस्कार यह है इंडिया एग्रो का कमाल पूरा सिस्टन से मैं ग्राम गोदरी में एक किसान के आया हूँ आ अधिक खचा खच भरा हुआ है हाइड तो देखो नहीं प्रीरा मेरे हाइड के और नीचे से अब देख सकते हो यहां पर मैं अंदर घुंसा हुआ था और मैं देख करके काफी प्रभावित हूँ और ऐसे कारी करेंगे तो हर किसान को आर्थी किसीती से अजादी मिलेगा मै करता हूं कि अपना इंडिया गुल का इस्तिमाल करें देखे नमस्कार दोस्तों जय जोहार मेरा नाम चंद्राकर है आज से साथ दिन पहले मैंने इस खेद में टोटल सिस्टम से भू अस्तर ग्रोव मेजिक मैं स्प्रे मैं वीर मैं सिस्ट्रा जो जो लगता है हमने इसको दिया आपके सामने देखो फसल जो साइज पांस से च्छेव फीट उचा और ज्योंकतों खड़ा हुआ है इधर देखते हैं जो पुराने विद्ध्यती से यूरिया डीपी के साथ अइए सर यूरियाडीपी के साथ जो लोग उत्पादन करते हैं यह धान का साइज देख स और चारो तरप कम से कम दस बारे कर जमीन में इन्हीं पूरा भूस्त्र का इस्तिमाल किया थो मैं भारत के हर किसानों को चाहूंगा जरूर आने वाला जब फसल चाह कोई भी फसल हो हमारा भूस्त्र जमीन में डाले अभी तो गूड़ निस यह है कि हमारे भारत वर्स के दोस्तो यह हमारा इंडिया एग्रो ब्रांड का हम लोग पर चार में निकले हैं और एक किसान भाई यहां पर डाले हैं तेंदू नाला में तो इनका खेत का रिजल्ट है इनको जान बुच के मैं खेत में भेजा हूं कि ग्रोथ हाइट कौन सा धान है पूरा बताने वाले हैं यह पूरा किसान जो है यह खेत में पूरे चार साढ़े चार एकर में डाले है पूनका इनका पूरा प्लाट है तो क्या डाले हैं कैसा है अपना पड़्चे बताईए सर मैं सर शगन पटेल तिंदू नाला इस धान डाला हूं सर पान कंपनी का आठ सो चार और इस नाम है ज भूआस्त्र और ग्रोमेजीक जी तो आपका रिजल्ट कैसा है सर कितने साल से खेती कर रहे हैं तो अभी का फ़सल आपको कैसा लग रहा है इनके देखिए दोस्तों इनके बालियां देखिए आपको पास से दिखाता हूं इनकी बालियां बहुत लंबे-Lंबे हैं और कंसे कि बात करूं तो एक खेट तो देख रहा है मैं एक खेट में भी दिखाता हूं यह देखिए दोस्तो इनके कंसे देखिए बहुत जबरद SCOTT है पूरे सारे चार एकर में डाले हैं बहुत जबरद्स्त इनका जल्ट एंडिया एग्रो हमारा भूअस्त्र और GRO Unlike मैजिकाया कुछ मीश्टेट किये इन्होंने इसप्रे नहीं किए हैं नहीं तो और बेहतर रिजल्ट आता दोस्तों तो इन क्या बोलना चाहते हैं हम किसान भाईयों को हमारे भारत के लोगों को मैं तो चाहता हूं सर हर किसान अपना अपना ये सब इसकिम को और अपना जमीन को न सुधारे हैं जी सर धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने इसका इस्तेमाल कर रहे हैं और आने वाला समय में मैं चाहता हूं कोई आपके थुरू लोगों तके ब्रांड कर दो आपके ब्रांड दो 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 तके बंदान पना आपके बहुत थक्ता हैं जी सकते हैं ऑना।